नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। उत्तर प्रदेश का हम लोग करंट अफेयर्स पढ़ रहे थे, जिसमें हम लोगों ने कल पहला पार्ट देखा था जो 19 फरवरी 2019 से 12 मार्च 2019 तक का सारा करंट अफेयर्स है। उसका फर्स्ट पार्ट मैंने कल अपलोड किया था। अगर आपने नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देख लीजिए, जिससे आपका कोई भी इम्पोर्टेंट फैक्ट जो है मिस ना होने पाए। आज हम उसको कंटिन्यू करेंगे, यानी कि सेकेंड पार्ट देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार प्रदेश में अगले शैक्षणिक सत्र से अंग्रेजी माध्यम के प्राथमिक स्कूलों का संचालन करेगी। तो ये कितने होंगे संख्या में, इसकी संख्या पूछी जा सकती है। दस हजार इंग्लिश मीडियम प्राइमरी स्कूल का संचालन किया जाएगा और प्रत्येक ब्लॉक में जो है ये स्थापित किए जाएंगे। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत खरीफ सत्र जो अभी बीत चुका है के अंतर्गत इकतीस दशमलव चार पाँच लाख किसानों का बीमा उत्तर प्रदेश में किया गया है तथा किसानों को दो सौ बत्तीस दशमलव चार तीन करोड़ रुपए का बीमा भुगतान किया जा चुका है। उत्तर प्रदेश सरकार वर्तमान में अब तक के कार्यकाल में यानी कुल तेईस माह का कार्यकाल में कितने किसान क्रेडिट कार्ड वितरित किए गए हैं? इकहत्तर लाख किसानों को किसान क्रेडिट कार्ड वितरित किए गए हैं और साथ ही जो है चार दशमलव जीरो तीन करोड़ किसानों को मृदा स्वास्थ्य कार्ड का वितरण अब तक किया गया है। प्रदेश में यूरिया खाद की 50 किलोग्राम की बोरी का दाम तीन सौ इकतीस दशमलव पाँच जीरो रुपये से घटाकर कितना किया गया है? दो सौ पंचानवे। तो ये भी सीधा सीधा क्वेश्चन आ सकता है। साथ ही प्रमाणित बीजों पर अनुदान के लिए सैंतालीस करोड़ रुपए स्वीकृत किए गए हैं। दिनांक 18 फरवरी 2019 को लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा सौ आधुनिक जीवन रक्षक एम्बुलेंस यानी जिसको हम क्या कहते हैं एडवांस लाइफ सपोर्ट एम्बुलेंस का विस्तार किया गया, यानी सौ जो है और ऐड कर दी गई पहले से जो चल रही हैं उसमें। और उसके अलावा तिरपन राष्ट्रीय सचल स्वास्थ्य इकाई जिसको मोबाइल हॉस्पिटल कहा जाता है, तो तिरपन राष्ट्रीय सचल स्वास्थ्य इकाई का शुभारंभ भी 18 फरवरी 2019 को मुख्यमंत्री द्वारा किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। 19 फरवरी 2019 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा वाराणसी के डीजल रेल इंजन कारखाने में दुनिया का पहला डीजल से विद्युत में परिवर्तित उच्च हार्स पावर का ट्विन यानी दोहरा रेलवे इंजन को हरी झंडी दिखाकर शुभारंभ किया गया। इसमें क्या खासियत है कि जो डीजल इंजन थे उनको इलेक्ट्रिक इंजन में परिवर्तित कर दिया गया है और ये परिवर्तन का काम मात्र उनहत्तर दिनों में किया गया है। यह इंजन पूर्ण रूप से पर्यावरण के अनुकूल है और इस रूपांतरण से इंजन की शक्ति में बानबे परसेंट की बढ़ोतरी हो जाएगी। तो इस पे से कोई भी जो है फैक्ट पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। साहित्य भूषण से अलंकृत साहित्यकार डॉक्टर महाश्वेता चतुर्वेदी का निधन हुआ कब? 19 फरवरी 2019 को।
डॉक्टर महाश्वेता चतुर्वेदी उत्तर प्रदेश के बरेली जनपद की निवासी थीं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 19 फरवरी 2019 को आईआईटी बीएचयू यानी बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में नेशनल सुपर कंप्यूटिंग मिशन के तहत बने सुपर कंप्यूटर परम शिवाय का लोकार्पण किया गया। तो इसका नाम जो है पूछे जाने की प्रबल संभावना है, इसको जरूर याद रखिएगा। तो ये जो सुपर कंप्यूटर है ये परम शिवाय है, जिसका प्रधानमंत्री द्वारा लोकार्पण किया गया और यह देश का पहला सुपर कंप्यूटिंग केंद्र भी बन गया है। यानी कौन सा? आईआईटी बीएचयू वाराणसी। यह सुपर कंप्यूटर बत्तीस दशमलव पाँच करोड़ रुपए की लागत से बना है और इसकी क्षमता के बारे में क्वेश्चन आ सकता है। इसकी क्षमता 833 टेरा फ्लॉप है। इसका निर्माण किसने किया है ये भी पूछा जा सकता है। इसका निर्माण centre for development of advance computing, जिसको हम लोग सीडैक के नाम से जानते हैं शॉर्ट में, तो इसका निर्माण जो है सुपर कंप्यूटर परम शिवाय का सीडैक द्वारा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान जो कि कहाँ पर स्थित है? लखनऊ, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम लोग सीडीआरआई लखनऊ कहते हैं, के द्वारा 20 फरवरी 2019 से ड्रग डिस्कवरी रिसर्च में वर्तमान रुझान, ये उसका विषय था, पर सातवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन जिसका नाम दिया गया सी टी डी डी आर 2019 का आयोजन किया गया। इसमें ये चार दिवसीय सम्मेलन था जिसमें लगभग 450 शोधार्थियों एवं विशेषज्ञों ने भाग लिया तथा मानव रोगों के लिए नई औषधियों की खोज एवं अनुसंधान की प्रगति को वहां पर साझा किया गया। नेक्स्ट, मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा प्रदेश में किशोरी बालिकाओं के लिए एक विशेष योजना, 99% जो है पूछे जा सकने वाला प्रश्न है, स्कीम फॉर एडोलेसेंट गर्ल्स, जिसको एस ए जी शॉर्ट में कहा जाता है, इसका शुभारंभ किया है 21 फरवरी 2019 को। ये योजना किसके द्वारा चलाई जा रही है? बाल विकास सेवा एवं पुष्टाहार विकास उत्तर प्रदेश द्वारा। और यह योजना में पात्रता क्या है? 11 से 14 वर्ष की सभी किशोरियां जो किसी वजह से स्कूल नहीं जा पाती हैं, उनके लिए ये योजना प्रारंभ की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 21 फरवरी 2019 को ही राज्य स्तरीय स्वामी विवेकानंद युवा पुरस्कार वितरण समारोह और प्रांतीय रक्षक दल सम्मेलन का आयोजन भी लखनऊ में किया गया। केंद्रीय सड़क परिवहन, पोत परिवहन, जल संसाधन, नदी विकास एवं गंगा संरक्षण मंत्री नितिन गडकरी द्वारा बागपत मेरठ हाईवे व बागपत नगर के सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट का शिलान्यास 20 फरवरी 2019 को किया गया। हिंदी के जाने माने साहित्यकार एवं समालोचक डॉक्टर नामवर सिंह, इनके बारे में 2-3 दिन तक लगातार पेपर में निकला क्योंकि ये वास्तव में बहुत ही विख्यात हस्ती थे जो उत्तर प्रदेश से।
तो इनका निधन हो गया 20 फरवरी 2019 को। वे उत्तर प्रदेश के निवासी थे। उन्हें साहित्य भूषण दिया गया था 1989 में और भारत भारती सम्मान से 2016 में सम्मानित किया गया था। उत्तर प्रदेश में प्रांतीय रक्षक दल, जिसको हम पीआरडी कहते हैं, इनके जवानों का मानदेय पहले ढाई सौ रुपये था, अब इसको बढ़ाकर तीन सौ पचहत्तर रुपये किए जाने की घोषणा अभी हाल ही में मुख्यमंत्री द्वारा की गई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं का वेतन भी बढ़ाया गया है। तो आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के वेतन में पंद्रह सौ रुपये की वृद्धि की गई है। मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के वेतन में बारह सौ पचास और जो सहायक होते हैं आंगनबाड़ी में उनका वेतन साढ़े सात सौ रुपये बढ़ाने की घोषणा की गई है। दिनांक 8 मार्च 2019 से प्रदेश में सुपोषण पखवाड़ा मनाया जा रहा है, जो अभी चल रहा है, क्योंकि पखवाड़ा का अर्थ होता है पंद्रह दिवसीय जो है कार्यक्रम जो होता है, जिसमें विशेष रूप से किशोरियों के पोषण की स्थिति का आकलन कर उनमें सुधार हेतु का, का प्रयास किया जा रहा है। लखनऊ में दिनांक 23 फरवरी 2019 को सहकारी बंधु सम्मेलन का आयोजन किया गया। इसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ एवं अमित शाह मुख्य अतिथि के रूप में शामिल हुए। यह सम्मेलन सहकारिता विभाग उत्तर प्रदेश द्वारा आयोजित किया गया था। अमृत योजना जो केंद्र सरकार की एक योजना है के अंतर्गत आच्छादित उत्तर प्रदेश के शहर कितने हैं, ये संख्या पूछी जा सकती है। तो अब तक 60 शहर जो है अमृत योजना के अंतर्गत उत्तर प्रदेश में आच्छादित किए गए हैं। स्मार्ट सिटी मिशन के अंतर्गत आच्छादित उत्तर प्रदेश के शहर कुल कितने हैं? दस। दस शहरों को अब तक स्मार्ट सिटीज मिशन के अंतर्गत शामिल किया गया है। I Q air air visual 2018 या इस रिपोर्ट का दूसरा नाम क्या है? वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2018, जो कि Green Peace South East Asia द्वारा तैयार की गई है, के अनुसार विश्व के सर्वाधिक प्रदूषित 20 शहरों में से भारत के कितने शहर हैं? 15। तो पहली जो है फैक्ट इंपॉर्टेंट ये है कि इनमें सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में 20 में से भारत के 15 हैं। अब बात आती है यूपी की, तो इनमें विश्व के सर्वाधिक प्रदूषित शहरों में सबसे नंबर एक किसको मिला है? गुरुग्राम को। और अगर यूपी की बात करें तो गाजियाबाद जो है सेकंड नंबर पे है इसमें, फिर फरीदाबाद का चौथा नंबर, भिवाड़ी 15 और नोएडा जो उत्तर प्रदेश का है इसका छठा नंबर है। लखनऊ यानी उत्तर प्रदेश की राजधानी इस सूची में नौवें स्थान पर है और दिल्ली जो है ग्यारहवें स्थान पे है इस सूची में। प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना, इसका शुभारंभ उत्तर प्रदेश में कब किया गया, इसकी डेट पूछी जा सकती है क्योंकि ये नई योजना है और बहुत ज़्यादा ये पॉपुलर है। तो 5 मार्च 2019 को उत्तर प्रदेश में प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना का शुभारंभ किया गया है। मिशन गगनयान जो चंद्रमा पे मानव के साथ जो है भारत द्वारा भेजा जाने वाला यान होगा, जिसकी योजना 2022 तक बनाई गई है कि 2022 तक मिशन गगनयान को भेजा जाएगा। इसके लिए इको फ्रेंडली ईंधन, जिसको नाम दिया गया है ग्रीन जेली, इसका आविष्कार किया है या इसका विकास किया है किसने? उत्तर प्रदेश के आईआईटी कानपुर ने। तो इस लिहाज से जो है ये इम्पोर्टेंट है परीक्षा में। तो दोस्तों आज के सेशन में इतना ही। हमने जो है 12 मार्च तक का सारा करंट अफेयर्स जो है अपडेट कर लिया है, और अगर आपको पीछे का देखना है जनवरी का, दिसंबर का, तो आपको जो है चैनल पर वीडियोस मिल जाएंगे। यूपी स्पेशल करके एक प्लेलिस्ट है, उसमें भी अवेलेबल हैं, आप ज़रूर देख लीजिए, जिससे कि जो है आपका यूपी का करंट अफेयर्स अपडेटेड रहे। तो अभी के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।